आप लोगों को मालूम है कि India का smartphone market है ना, हर साल बदलता रहता है, यानी कि हर साल smartphone की दुनिया में एक नया किंग निकल के आता है। जैसे पहले nokia किंग हुआ करता था, उसके बाद samsung का जमाना आया। अरे एक बार तो ऐसा जमाना आया था कि माइक्रोमैक्स नंबर वन पे पहुंच गया था। आप बिलीव कर सकते हो, माइक्रोमैक्स 2014 की बात कर रहा हूं। लेकिन वो सारी बातें हो गई। आज के समय में स्थिति क्या है और 2020 में टॉप फोर बेस्ट ब्रांड कौन से है smartphone की दुनिया में, चलिए आज इस video में यही पता लगाते हैं। और अगर ये video पसंद आए तो लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे ही कमाल कमाल के वीडियोस देखने के लिए। तो इस लिस्ट में सबसे पहले नंबर पे आती है oneplus। और oneplus एक ऐसी कंपनी निकल के आई सामने जो कि प्रीमियम फ्लैगशिप मार्केट में उसने वैसा परफॉर्म किया जैसी परफॉर्मेंस अफोर्डेबल सेगमेंट में Xiaomi ने करी थी। यानी कि 2014 के एंड में oneplus आई थी और जब oneplus आई थी India के अंदर तब सभी लोगों ने मना कर दिया था कि कोई कंपनी आ रही जिसे कोई नहीं जानता, बीस हजार का अपना फोन निकालेगी उसे कोई नहीं लेगा। लेकिन बात गलत साबित हुई, OnePlus वन हिट हुआ। उसके बाद आने वाले सालों में कुछ और फ्लैगशिप किलर फोन्स निकाले, वो भी मार्केट में काफी अच्छा परफॉर्म किया, वो भी काफी अच्छे तरीके से चले और धीरे-धीरे जो oneplus ब्रांड है ना वो India में डेवलप होता चला गया। यहां तक कि उनकी जो हाइप बनाने वाली मशीन थी और जो oneplus के फैंस थे और उससे उन्हें इतनी ज्यादा मार्केटिंग मिलती थी कि उन्हें एक्चुअली में मार्केटिंग में ज्यादा पैसा डालने की कभी जरूरत भी नहीं पड़ी। और ऊपर से जो oneplus ने अपना जो फैन बेस बनाया था ना वो भी उनके लिए काफी ज्यादा सक्सेसफुल साबित रहा। यानी कि जो oneplus कम्युनिटी है जहां पे जो oneplus के फोन से दूसरे लोग को रिकमेंड करते हैं और दूसरे लोग भी उन्हें खरीदते हैं, तो ये भी काफी बड़ी बात है। और देखा जाए तो जो प्रीमियम फ्लैगशिप मार्केट और तीस हजार से ऊपर वाला जो सेगमेंट है ना उसमें oneplus देखा तो काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर रही है। मतलब आज के समय में जो oneplus है ना वो samsung और apple को कंपटीशन दे रही है और उनसे भी ज्यादा आगे निकल चुकी है। मतलब ऐसा oneplus ने भी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो India में इतना ज्यादा ग्रो कर जाएंगे और India में वो इतना बड़ा ब्रांड बन जाएंगे जितना वो ग्लोबली और कहीं एग्जिस्ट नहीं करते। और यही एक बात है कि आज के समय वो India को सबसे ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं और अपने जो सारे प्रोडक्ट्स हैं ना उन्हें वो India में लॉन्च करते हैं। अब देखते हैं कि आने वाले oneplus 8 और 8 Pro के अंदर क्या आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि 120 हर्ट्ज का display, 5G, Snapdragon 865, wireless charging, कुछ ऐसी कमाल कमाल की चीजें देखने को मिल सकती है अपकमिंग oneplus के फोन्स में। और इसके बाद नंबर आता है realme का। अब realme की बात की जाए तो जो कंपनी है ना 2018 में स्टार्ट हुई थी और अभी इस कंपनी को ढंग से दो साल हुए भी नहीं है और इस लिस्ट में उसने अपनी जगह बना ली है। यहां तक कि देखा है तो सेल्स के मामले में ऑनलाइन में नंबर टू पे आ जाते हैं और Xiaomi से जस्ट पीछे। और realme की सबसे अच्छी बात है कि उन्होंने काफी अच्छे अफोर्डेबल फोन्स को काफी कम प्राइस में अवेलेबल करवाया और काफी ज्यादा क्वांटिटी में। मतलब आज के समय में देखा है तो जो realme के फोन्स हैं वो हर प्राइस सेगमेंट में बिकते हैं और हर प्राइस सेगमेंट में अच्छा परफॉर्म करते हैं और one of the best seller phone हो जाते हैं। और देखा जाए तो मार्केट में सबसे ज्यादा तेजी से ग्रो होने वाला जो ब्रांड है ना smartphone की दुनिया में वो realme है। और सिर्फ इतनी ही बात नहीं है, realme जो oppo से निकल के आई थी ना आज के समय में उसने oppo को भी पीछे छोड़ दिया और oppo से भी ज्यादा फोन्स को मार्केट में बेच रही है और काफी ज्यादा फोन्स को निकाल रही है, जो कि काफी बड़ी बात हो जाती है।
पहले वो ऑनलाइन में थे, अब वो ऑफलाइन के अंदर भी आ गए हैं। और तो और आने वाले समय में realme का टीवी आएगा, आईओटी बेस्ड डिवाइसेस आएंगे, स्मार्ट स्पीकर आएगा, स्मार्ट वॉच आएगी, अलग-अलग प्रोडक्ट कैटेगरीज में आ रहे हैं। और देखा जाए तो इससे पहले हमने किसी भी कंपनी को smartphone के स्पेस में इतना ज्यादा ग्रो होते हुए नहीं देखा जितना अभी हमने realme को देखा है। अब देख के लगता है कि realme आगे चल के काफी बड़ा ब्रांड भी बन सकता है और मार्केट में मौजूद दूसरी कंपनीज को काफी तगड़ा कंपटीशन भी दे सकता है। देखते हैं आखिर realme के साथ कहानी क्या रहती है। और नंबर टू पे बारी आती है samsung की। यार अब बिलीव नहीं करोगे, samsung जो है ना आज के समय में इंडिया का सबसे पुराना smartphone प्लेयर है। यानी कि जब smartphone से पहले फीचर फोन आते थे तब वो उसमें भी बेस्ट सेलर था, उसमें वो तब nokia के साथ कंपीट करता था। आज के समय में smartphone के साथ है। और उस समय जितनी भी कंपनीज होती थी ना, samsung एक ऐसी कंपनी बची जो अभी तक सर्वाइव कर पाई है। और samsung के इस सर्वाइवल का नतीजा यह है कि आज के समय में जो samsung की जो ब्रांड वैल्यू ना वो सबसे ज्यादा है। यानी कि आप बिलीव नहीं करोगे, samsung का एक बजट फोन भी आता है और एक अल्टीमेट प्रीमियम फ्लैगशिप फोन भी आता है जिसकी कीमत लाख रुपए के ऊपर है। और सबसे बड़ी बात है कि लाख रुपए वाला भी फोन बिकता है, दस हजार का भी फोन बिकता है samsung की तरफ से। और samsung ही ऐसी पहली कंपनी बनी थी जो इंडिया में अपने फोल्डेबल फोन्स को लाई, अब अपने दूसरे फोल्डेबल फोन्स को भी ला रही है। अगर वो इंडिया में अपना डेढ़ लाख का फोन भी लाते हैं ना तो भी लोग उसे खरीदना पसंद करते हैं, मतलब काफी बड़ी बात हो जाती है। और samsung की ब्रांड वैल्यू का इससे अंदाजा लगता है कि एग्जैक्टली क्या है। और जब रिसेंटली कुछ साल पहले जब उसे चाइनीज कंपनी से कॉम्पिटिशन मिला तो उन्होंने अपनी सारी सीरीज वगैरह चेंज कर दी और अब आपको samsung के फोन्स में गैलेक्सी एम सीरीज और ए सीरीज देखने को मिलती है, जो कि जो दूसरी चाइनीज कंपनी उनसे कंपीट करती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि गैलेक्सी एम सीरीज और ए सीरीज को लोग लेना पसंद भी करते हैं क्योंकि उन्हें उसमें काफी अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिलती है। और देखा जाए तो ये चीज samsung के लिए काफी ज्यादा चल रही है। और उसके बाद उनकी गैलेक्सी एस और नोट लाइनअप है जो कि उनकी फ्लैगशिप लाइनअप है जो कि ऑलरेडी सक्सेसफुल थी, तो उसको भी और एक्सटेंड करते हुए अब उसका लाइट वर्जन ले आए जो कि तीस चालीस हजार, जहां पे उन्हें oneplus से कॉम्पिटिशन मिल रहा था तो वहां पे उन्हें कॉम्पिटिशन देने के लिए तो देखा तो हर प्राइस कैटेगरी के अंदर samsung का एक ना एक फोन मौजूद है। और देखा जाए तो samsung की ब्रांड वैल्यू के कारण वो फोन काफी ज्यादा बिक रहे हैं। और ये भी काफी अच्छी बात हो जाती है कि samsung की तरफ से आपको काफी ज्यादा हाई क्वालिटी प्रोडक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। और इसीलिए इस लिस्ट में जो नंबर टू पोजीशन आती है ना वो samsung की आती है। और अगर आप सोच रहे थे कि नंबर वन पोजीशन कौन से, तो यार अनडाउटेडली यार वो Xiaomi होने वाला है। अब Xiaomi 2014 में एंट्री हुई थी और जब 2014 में वो अपना पहला फोन लाए तो वो एम आई थ्री लाए थे और फोर्टीन थाउजेंड रुपीज में एम आई थ्री में आपको फ्लैगशिप स्पेक्स देखने को मिली थी। और वहां से जो कंपनी थी ना उन्हें काफी अच्छा हेड स्टार्ट मिला। लेकिन जो रियल सक्सेस Xiaomi को देखने को मिली थी ना वो थी redmi Note सीरीज से। यानी कि redmi Note सीरीज उनका एक ऐसा हथियार बना कि one of the best selling phones की कैटेगरी में आ जाता है। यानी कि दस पंद्रह हजार की जो कैटेगरी होती है ना, हमेशा ये हमने देखा है कि वहां पे जो redmi Note सीरीज है ना वो हमेशा बेस्ट सेलिंग रहती है। मतलब पिछले साल की अगर हम Redmi Note 7 Pro, Redmi Note 8 Pro की बात करें तो वो समय बेस्ट सेलर थे। उससे पिछले साल Redmi Note 5 Pro, Redmi Note 6 Pro, उसके भी पिछले साल Redmi Note 4, उसके भी पिछले साल Redmi Note 3। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो Redmi Note सीरीज है वो कितना ज्यादा इवॉल्व हो गई है और Xiaomi के लिए हमेशा बेस्ट सेलर बनती है। और Xiaomi की खास बात ये थी कि हमेशा उन्होंने बजट और जो मिड रेंज होता है ना उसे फोकस किया और उसके अंदर उन्होंने ऐसे हाई एंड स्पेसिफिकेशन वाले फोन्स बनाए और ऐसे फीचर्स दिए जो उस प्राइस पॉइंट में लोगों ने पहले कभी एक्सपेक्ट किए भी नहीं थे और इसी कारण से जो Xiaomi के फोन थे वो बेस्ट सेलर बने। इसके बाद redmi को उन्होंने अपने ब्रांड से थोड़ा अलग कर दिया और वो काफी अच्छे फोन्स बनाता है। अभी रिसेंटली उन्होंने poco को री इंट्रोड्यूस किया, उसे एक सेपरेट ब्रांड क्रिएट कर दिया और देखा तो poco की फिलोसफी भी यही है, everything you need nothing you don't, यानी कि वो एक ऐसा फोन बनाना चाहेंगे जिसके अंदर कम से कम प्राइस में आपको सबसे बेस्ट पॉसिबल स्पेसिफिकेशन मिले। और देखा जाए तो जो poco है ना वो भी इस फिलोसफी का काफी अच्छे से फायदा उठा रहे हैं। तो देखा जाए तो जो Xiaomi है ना वो अलग अलग सेगमेंट में डेवलप कर रही है और अलग अलग सेगमेंट में one of the best phones को निकालती है और सबसे ज्यादा क्वांटिटी में उसके फोन्स बिकते हैं। और तो और जो सिर्फ एक चीज जो Xiaomi से अभी तक छूट रही थी ना वो था उसका प्रीमियम फ्लैगशिप मार्केट। लेकिन लगता है कि 2020 में Xiaomi पूरी तरीके से तैयार है। ये जो प्रीमियम फ्लैगशिप जहां पे तीस चालीस हजार के ऊपर के सेगमेंट में वो कभी अच्छा परफॉर्म कर नहीं पाए और वहां पे कभी वो एंट्री ले नहीं पाए ना, तो देख के लगता है कि Xiaomi जो है ना वो इस वाले सेगमेंट के अंदर 2020 में कुछ धूम मचा सकती है और उस कैटेगरी में भी आपको बेस्ट पॉसिबल स्पेसिफिकेशन सबसे बेस्ट पॉसिबल प्राइस में देखने को मिल सकती है। तो देखा जाए तो 2017 से लेके अभी तक जो Xiaomi है ना वो इंडिया का नंबर वन ब्रांड बना हुआ है और देखने वाली बात होगी आने वाले कितने लंबे समय तक वो इंडिया का नंबर वन ब्रांड रह जाता है। और आप लोग क्या लगता है कि आने वाले समय में Xiaomi को कोई कंपटीशन दे सकता है या नहीं दे सकता? वैसे मेरा आप लोगों से सवाल है, आप लोगों की नजर में इंडिया का best smartphone brand कौन सा है? क्या वो realme है, क्या वो Xiaomi है, क्या वो OnePlus है, क्या वो samsung है, क्या वो apple है? आप लोगों को जो भी लगता है ना प्लीज ये बात मुझे नीचे कमेंट बताना ना भूलना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना और ऐसी ही कमाल कमाल के वीडियोस देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस बहुत ही ज्यादा आने वाले इस चैनल पे। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.